कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूं तो देश में तमाम मुद्दे इस समय चर्चा में हैं, चाहे ज्ञानवापी मस्जिद की बात करें, चाहे तेज ताजमहल और तेजो महालय की बात करें, चाहे कुतुब मीनार विष्णु स्तंभ की बात करें, चाहे श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह की बात करें, और चाहे लगातार अजान, लाउड स्पीकर और बुलडोजर की बात यहाँ पर लगातार होती है, और बेरोजगारी के साथ साथ गरीबी की बात भी होती है। पर कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिन पर हम ध्यान नहीं देते और वो मुद्दे बहुत अहम हैं। वो मुद्दे इसलिए अहम है कि उनका जुड़ाव भी आम जनता से है और जनता से भी उस तबके से है जो तबका लगातार अपेक्षित किया जाता रहा है। जी हाँ, आज का जो हमारा मुद्दा है वो मुद्दा बहुत अहम है, क्योंकि ये समाज के उस तबके का मुद्दा है जो अब तक अपेक्षित होता चला आ रहा है। ज्यादातर ज्यादातर मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि देश में लगभग लगभग 1150 वृद्धा आश्रम हैं और ये 1150 वृद्धा आश्रम एक बात स्पष्ट करते हैं कि देश में जो वृद्ध जन हैं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, जो हमारी संस्कृति रहे हैं, जो हमारा आधार रहे हैं, जिनके हाथ को पकड़कर, जिनकी उंगली को पकड़ हम चलना सीखे हैं, जिनसे हम अपना शुरुआती ककरहा सीखे हैं, और अब उनको अपेक्षित किया जाता है और वो बुजुर्ग अब समाज में अपनों के द्वारा ही अपेक्षित है और आर्थिक आधार पर भी कमजोर है। क्योंकि जब किसी इंसान की नौकरी खत्म हो जाती है, यानी जब वो पेंशन पे आ जाते हैं, या जब वो उनकी नौकरी चली जाती है, या जब उनका रिटायरमेंट हो जाता है, उसके बाद जो वो बुजुर्ग है वो अपनों की नज़र में अप, अपेक्षित हो जाता है। यानी उसको फिर एक प्रकार से घर का एक सदस्य मान के ही जुड़ाव होता है और जो अपनापन उनकी नौकरी के समय होता था, उनकी पेंशन के समय होता था, उनके खर्च करने के समय होता था, वो नहीं होता है। तो यहाँ पर जो चर्चा का विषय है वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अब इस विषय पर भी चर्चा हो रही है और भारत सरकार ने भी इस विषय पर भी अपना ध्यान दिया है। क्योंकि देश में अगर हम इस समय की बात करें तो देश की आबादी का लगभग लगभग, यानी अगर देश की आबादी 135 करोड़ नहीं बोली जाती, अब ये देश की आबादी 140 करोड़ के लगभग हो गई है। हालांकि नेतागिरी में बयान इस तरह आते रहते हैं, पर देश की आबादी 140 करोड़ के लगभग है और उसका 10% यानी कि 14 करोड़ इस समय बुजुर्ग है।
वो बुजुर्ग जिन्होंने अपनी जवानी अपने बच्चों के लिए निछावर की, मेहनत की, और जब वो अपनी प्राइवेट नौकरी से रिटायर्ड हो जाते हैं तो उनकी लगातार अपेक्षा होती है, उनके बच्चे ही उनका सम्मान नहीं करते, उनका ध्यान नहीं रखते, और तब उन बुजुर्गों के लिए एक ही जगह बसती है, और बसती है वृद्धाश्रम। और वो काबिल होने के बावजूद इतना अपेक्षित हो जाते हैं, इतनी उनकी उपेक्षा हो जाती है कि उपेक्षा के चलते उनका मानसिक और शारीरिक संतुलन भी बिगड़ जाता है और उम्र से पहले ही वो बुढ़े दिखने लगते हैं। उस देश में जहां पर 75 साल में नेतागिरी होती है, प्रधानमंत्री बनते हैं, वित्त मंत्री बनते हैं, मुख्यमंत्री बनते हैं, उसी देश में 60 साल के बाद जब रिटायरमेंट होता है, चाहे प्राइवेट नौकरी से हो चाहे सरकारी नौकरी से हो, उस रिटायरमेंट के बाद वो बुजुर्ग अपनों के बीच उपेक्षा का शिकार होते हैं। और इसकी लगातार हम जो आंकड़े हैं वो हम देखते रहते हैं। ग्यारह पचास वृद्धाश्रम इसी को बताते हैं। और मीडिया के माध्यम से, समाज समाचार पत्रों के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से हम देखते रहते हैं। कई तरह के मामले आते हैं जब बुजुर्गों को मारा जाता है, पीटा जाता है, उनको उनकी उपेक्षा की जाती है, उनका ध्यान नहीं दिया जाता है, उनके साथ गलत व्यवहार किया जाता है। ये मामले लगातार आते रहते हैं। और कई बुजुर्ग तो ऐसे हैं जो क्षमतावान होने के बावजूद भी आज वृद्धाश्रम में अपनी जिंदगी बिताने पर मजबूर है। तो ये दर्द समझा और भारत सरकार ने सितंबर 2021 में इस पर चर्चा हुई और 1 अक्टूबर 2021 को इसके लिए व्यवस्था की गई और कहा गया कि एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया जाए और उस ऑनलाइन पोर्टल में जो भी नागरिक हैं, जो भी सीनियर सिटीजन्स हैं, वो अगर एबल हैं, उनकी क्षमता है और वो सेवानिवृत्ति के बाद भी नौकरी करना चाहते हैं साल दस साल, तो उनके लिए यहाँ पर विकल्प होना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है लोग बहुत सक्षम होते हैं शारीरिक रूप से और 60 साल के बाद चूंकि उनको एक सेवानिवृत्ति दी जाती है क्योंकि सरकार का आदेश है 60 साल बासठ साल, तो उसके बाद भी अगर वो नौकरी करना चाहें तो उनके लिए नौकरी का विकल्प खुलने की व्यवस्था इस व्यवस्था के तहत की गई है। क्योंकि मुद्दा तो बहुत बड़ा है पर इसको अमूमन लोग उठाते नहीं हैं, क्योंकि ये मुद्दा जनता का नहीं है, ये मुद्दा राजनीतिक नहीं है, ये मुद्दा धार्मिक नहीं है, ये मुद्दा हमारे आधार का है, हमारे अनुभव का है और हमारे बुजुर्गों का है जिनके द्वारा हमने अपनी जिंदगी की शुरुआत की। इसलिए इस मुद्दे को बहुत ज़्यादा उठाया नहीं गया, पर मैं अपने कार्यक्रम के माध्यम से इस मुद्दे को उठा रहा हूं। इसलिए उठा रहा हूं क्योंकि हमारे बुजुर्ग ही हमारी धरोहर है, हमारी संस्कृति है और हमारी सभ्यता की पहचान है। इसलिए जो बुजुर्ग हैं उन बुजुर्गों के लिए सरकार द्वारा सामाजिक एवं सहकारिता मंत्रालय है और सामाजिकता मंत्रालय है, उन्होंने एक प्रयास किया और उन्होंने कहा कि ऑनलाइन पोर्टल बनाया जाए और सेक्रेट नाम से एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया गया, सीनियर सिटीजन्स एबल एम्प्लॉयमेंट इन डिग्निटी, यानी कि अगर आपके अंदर क्षमता है, आप काम करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर काम दिया जाएगा। और इस पोर्टल पर मैं आपको बता दूं कि एक सकारात्मक पहल भी हुई है। लगभग लगभग चार हजार एक सौ यानी इकतालीस सौ बुजुर्गों ने इस पर अपना रजिस्ट्रेशन भी करा लिया है। और साथ ही साथ एक और अच्छी पहल आई है कि फिक्की जैसी तमाम बड़ी संस्थाओं के माध्यम से दो हज़ार से ज़्यादा उद्योगों ने कहा है कि हम इन बुजुर्गों को अपने यहाँ नौकरी देंगे। वो बुजुर्ग जिनकी सेवानिवृत्ति हो गई है, जो सरकारी और प्राइवेट सेवा से अवकाश प्राप्त हो चुके हैं, जिनकी रिटायरमेंट हो चुकी है, उनको हम अपने यहाँ जगह देंगे अगर वो शारीरिक रूप से सक्षम है और नौकरी करना चाहते हैं। तो बहुत बेहतर पहल मानी जाए। पहल क्योंकि बेहतर इसलिए है क्योंकि देश में इस समय बुजुर्गों की आबादी चौदह करोड़ है और ये आबादी दो हज़ार पचास के एक अनुमान के मुताबिक आने वाले समय में तीस करोड़ होगी। यानी आने वाले समय में हमारे यहाँ वृद्धाश्रम कम खोले जाएं और अगर इस तरह का पोर्टल पर लोग काम करेंगे और दो हज़ार उद्योग अभी उन्होंने हाँ कहा है और अगर और उद्योग आगे बढ़ेंगे, पहल करेंगे, निश्चित रूप से इन बुजुर्गों के लिए वृद्धाश्रम एक मुफीद जगह नहीं होगी, बल्कि ये लोग एक सम्मान पूर्वक स्वाभिमान के साथ जिंदगी बिता सकेंगे। अब उन बुजुर्गों के साथ होता क्या है भाई, अगर प्राइवेट सेवा में होते हैं तो आपको वहाँ पेंशन मिलती नहीं, क्योंकि ऐसी व्यवस्था कम ही कंपनियों में होती है। और जब वो प्राइवेट सेवा से सेवानिवृत्ति उनकी होती है तो उनके पास जो पैसा होता है वो उनकी पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभाने में खत्म हो जाता है और तब ये बुजुर्ग अपने बच्चों के लिए भार हो जाते हैं और भार होने जैसे ही भार बनते हैं, जो बुजुर्ग कभी अनुभवी होता था, घर का आधार होता था, भार बनने पर उसकी उपेक्षा की जाती है और जब उपेक्षा जगहों से ज़्यादा हो जाती है तो धैर्य जवाब दे जाता है और वो माता पिता बाद में जाके, वो बुजुर्ग बाद में जाके किसी वृद्धाश्रम में अपनी जगह ढूंढते हैं, अपना आश्रय ढूंढते हैं। कई बार परिवार के द्वारा भेज दिए जाते हैं और कई बार वो अपने स्वतंत्र रूप से खुद विवेक पर निर्णय करते हुए वृद्धाश्रम चले जाते हैं कि तुम अपनी जिंदगी जियो और हम अपनी बाकी कुछ ही जिंदगी सुकून के साथ जीना चाहते हैं, सम्मान के साथ जीना चाहते हैं, स्वाभिमान के साथ जीना चाहते हैं। और निश्चित रूप से यहाँ पर जो अपने हैं उनकी भी सबसे बड़ी गलती है कि जब अगर कोई बुजुर्ग पैसा नहीं कमा पाता है, बुजुर्ग हो जाता है, सक्षम नहीं है, तो उसकी सम्मान होना चाहिए, उसकी सेवा होना चाहिए। पर, पर, पर यहाँ पर बुजुर्गों की सेवा की बात तो केवल केवल किताबों में बची है, नैतिकता में बची है, बाद में बची है। यानी अगर किसी बुजुर्ग की मृत्यु होती है तो उसकी हम ग्यारहवीं और तेरहवीं पे तमाम खर्चा करते हैं और तमाम रूप से अखबारों में निकालते हैं और अपनी दुख को प्रकट करते हैं। पर जब वो बुजुर्ग हमारे साथ होता है तो शायद उसकी उतनी सेवा नहीं करते जितनी सेवा की हम बात करते हैं।
चर्चा करते हैं, अपने पिता की अच्छाइयाँ बताते हैं, पर जब वो पिता हमारे साथ रहता है तो दो पल उस पिता के लिए नहीं निकाल पाते हैं। और ऐसा आज के समय में चल रहा है। संस्कृति और सभ्यता ऐसी ही हो चुकी है आज की। वो भारत जहाँ पर बुजुर्ग आधार होते थे, वो भारत जहाँ पर बुजुर्ग की सेवा ली जाती, वो बुजुर्ग, वो आधार जहाँ पर बुजुर्ग अपने बच्चों को सिखाते थे कि संस्कार क्या होते हैं, सभ्यता क्या होती है, संस्कृति क्या होती है, नैतिकता क्या होती है और सामाजिकता क्या होती है। और जब हम पाश्चात्य संस्कृति में रंग जाते हैं और जब हम इक्कीसवीं सदी में सदी में आगे बढ़ रहे हैं, तब हमारा जो सोचना है वो भी पाश्चात्य हो जाता है। वो अपने बुजुर्गों को भूल जाते हैं, उनके अपनापन को भूल जाते हैं, उनके एहसानों को भूल जाते हैं, उनके प्यार को भूल जाते हैं, उनके प्रेम को भूल जाते हैं, उनकी शिक्षा को भूल जाते हैं और उनकी संस्कृति को भूल जाते हैं। और भारत देश की जो सभ्यता है, बुजुर्गों को प्यार करने की, सेवा करने की, सेवा और परोपकार करने की, उनका ध्यान रखने की, उस सभ्यता को भी हम अपने दिल और दिमाग से निकाल देते हैं। 1150 वृद्धाश्रम भारत जैसे देश में, जहां पर सभ्यता और संस्कृति की बात की जाती है, जहां पर धर्म की बात की जाती है, जहां प्रेम की बात की जाती है, वहां उस देश में 1150 वृद्धाश्रम ये बात स्पष्ट करते हैं कि अगर वृद्धाश्रम इस तरह लगातार बढ़ते रहे तो आने वाले समय में जो बुजुर्ग हैं उनके लिए केवल एक ही ऑप्शन रहेगा, वो जब सेवानिवृत्ति होगी तो वो सीधे सीधे वृद्धाश्रम जाएंगे। पर सरकार ने एक बहुत बेहतर पहल की है और इस पहल का मैं खुले दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं सरकार का भी कि आपने एक ऐसी पहल की जिसके कारण अब बुजुर्ग आने वाले समय में अपने जीवन को स्वाभिमान के साथ बिता सकेंगे। क्योंकि स्वाभिमान होना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो जिंदगी जो उन्होंने स्वाभिमान के साथ बिताई है, अब उनके अपनों की अपेक्षा के कारण वो वो जिंदगी को नरक समझ रहे हैं। और इस व्यवस्था के तहत अब वो ऑनलाइन पोर्टल में रजिस्ट्रेशन भी कराएंगे, काम भी करेंगे और एक सुखमय जीवन बिताएंगे। और जो अपने, जो उनकी उपेक्षा करते हैं, उनको अलग थलग कर दिए, उनको प्रेम नहीं देते, उनकी सेवा नहीं करते हैं, उनको दिखा सकते हैं कि हम भी जी सकते हैं और हम भी जी लेते हैं। अगर मैं इस व्यवस्था की बात करूं तो काफ़ी समय पहले एक मूवी आई थी, उस मूवी का हम नाम आपको बताना चाहेंगे। एक मूवी थी अवतार, जिसमें राजेश खन्ना ने बहुत अच्छा रोल किया था और मूवी आज भी ऐसे लोगों के लिए एक प्रेरणा स्रोत है। उस मूवी में राजेश खन्ना का जो किरदार था वो किरदार ऐसा था, उस मूवी के माध्यम से राजेश खन्ना ने बताया था कि हम पूरे ज़िंदगी अपने बच्चों के लिए करते हैं, अब जब बच्चों की करने की बारी आती है तब बच्चे अपना निजी स्वार्थ सोचते हैं, वो अपने माँ बाप को एक खराब परिस्थिति में छोड़ देते हैं, उनके साथ गलत भी करते हैं और उन्हें समाज के धक्के खाने के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद उस मूवी में तमाम चीज़ें, खैर वो तो मूवी की चर्चा है, वो तो पिक्चर थी, पर उस पिक्चर में भी कहा जाता है हिंदुस्तान का जो सिनेमा है, जो पिक्चर है, वो भी एक समाज का ही दृश्य दिखाया जाता है जो समाज में आज तक हो रहा है।
और इसी दर्श को ले लगातार हम देख रहे हैं, सुनते रहते हैं, तो सामाजिक सामाजिकता और अधिकारिता जो मंत्रालय है उसने इस पर एक बेहतर पहल की। लगातार इस तरह के मामले आते हैं और लगातार इन मामलों से लोग दबरित होते हैं और मैं इस पहल की बिल्कुल तहे दिल से शुक्रिया करता हूं, धन्यवाद करता हूं और इस पूरे मामले की, इस पूरी व्यवस्था की मैं प्रशंसा करता हूं कि बहुत सही समय पे आपने ऐसा फैसला लिया, क्योंकि लगातार बुजुर्ग बन रहे हैं और लगातार वृद्धाश्रम बढ़ते जा रहे हैं। और साथ ही साथ मैंने आपको बताया 2050 तक 30 करोड़ बुजुर्ग होंगे। उस समय तक तो ये स्थिति बहुत बेहतर होनी चाहिए, क्योंकि 2050 आने बहुत समय नहीं है। और तब तक अगर बुजुर्गों के आंकड़े ऐसी बढ़े तो अगर ये जो पोर्टल है, व्यवस्था है, तो निश्चित रूप से बहुत यहाँ पर राहत मिलेगी। हमारे बुजुर्ग भी सम्मानपूर्वक जी सकेंगे, वो भी काम कर सकेंगे। और उनको जगह कहा जाता है कि केवल आप और केवल घर के काम के योग्य ही बचे हैं, तो वो भी दिखा सकेंगे कि नहीं, अभी बहुत क्षमता, अगर हमारे देश का प्रधानमंत्री सत्तर साल के ऊपर बन सकता है, देश का मुख्यमंत्री सत्तर साल के ऊपर बन सकता है, देश के मंत्री सत्तर साल के ऊपर बन सकते हैं, साठ साल के ऊपर बन सकते हैं, तो हम भी साठ साल के बाद काम कर सकते हैं। और ये बहुत सही फैसला है। अगर सरकारी सेवानिवृत्ति साठ साल में होती है, बासठ साल में होती है, तो सरकार ने भी वो आपको व्यवस्था करके दी है कि आप ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से रजिस्ट्रेशन कराइए और दो हज़ार से ज़्यादा उद्योग आपके लिए खुले हैं और वो आपको नौकरी देंगे और आप उनके साथ नौकरी करके वेतन लेके एक सम्मानपूर्वक, स्वाभिमानपूर्वक अपनी जिंदगी बिता सकेंगे। तब आपको किसी लड़के की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना किसी लड़की की जरूरत पड़ेगी और ना ही किसी वृद्धा आश्रम में जाने के लिए आपको मजबूर होना पड़ेगा। ये पहल बेहतर है। और मेरा इस कार्यक्रम के माध्यम से अपने बुजुर्गों से भी कहना है कि आप वो क्षमता है जिसके पूरे पेड़ जुड़ा हुआ होता है, आप आधार है, आप जड़ हैं, आप तना है जिस पर पूरा पेड़ टिका रहता है, चाहे उसकी टहनी हो, चाहे पत्ते हो, चाहे फूल हो, चाहे फल हो। और आप उसी आधार के हिसाब से अपने आप को स्वयं पूरक जीने के लिए आप ऐसे पोर्टल जो बनाया गया सरकार का जो योजना है, इस पर आप अपना रजिस्ट्रेशन कराएं और रजिस्ट्रेशन के माध्यम से जो कंपनी आपके मुफीद है, जिस कंपनी में आप अपना काम करना चाहते हैं, उस कंपनी से आप संपर्क करें और अपनी नई शुरुआत करें। कहते हैं शुरुआत चाहे बुढ़ापे में करें चाहे जवानी में करें, शुरुआत शुरुआत होती है। और साथ ही साथ एक उदाहरण मैंने आपको पहले बताया कि बुजुर्ग ये भी सोच सकते हैं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री से लेकर तमाम ऐसे मंत्री हैं जो बहुत बुजुर्ग हैं, विधायक है, राज्य मंत्री है, सांसद हैं, और वो लगातार काम कर रहे हैं, संसद में भी काम कर रहे हैं, उनको जो विभाग दिए गए वो भी काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर उनसे आपको प्रेरणा लेनी चाहिए और कतई अपने आप को कम नहीं समझे। अगर आपकी सेवानिवृत्ति हुई है तो सेवानिवृत्ति सरकारी हुई है, सरकार की जो मानकता है उसके हिसाब से हुई है। सेवानिवृत्ति मन से आपकी नहीं हुई है, सेवानिवृत्ति आपकी तन से नहीं हुई है। और अगर आप चाहते हैं कि आप किसी के लिए बोझ ना बने और आप पहले की तरह ही अपने परिवार को सारी सुख सुविधाएं दे पाए, उनसे सेवा की भावना को उनसे बलवती कर पाए और आने वाले समय में उनको दिखा पाए कि आज भी आपके अंदर वो दमखम है कि आपको किसी के ऊपर निराश्रित या आश्रित होने की आवश्यकता नहीं है और ना ही आप निराश्रित होकर वृद्धाश्रम में जाएंगे। तो अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं हमेशा एक ही बात कहना चाहता हूं कि जो भी मुद्दा है उस पर चर्चा होनी बहुत जरूरी है, चाहे मुद्दा छोटा हो चाहे बड़ा हो। ये मुद्दा जो था ये बहुत अहम है। ये अहम इसलिए है क्योंकि ये मुद्दा हमारे देश के अनुभव के साथ है, ये मुद्दा हमारे देश के बुजुर्गों के लिए है, ये मुद्दा हमारे आने वाले पीढ़ी को ज्ञान देने वाले बुजुर्गों के लिए है, ये हमारे आधार के लिए, ये हमारा मुद्दा हमारी संस्कृति से जुड़ा है। क्योंकि अगर हम मुद्दे को अपना प्रयास नहीं देंगे, पहल नहीं देंगे, बुजुर्गों को नौकरी नहीं देंगे, और जो ऑनलाइन पोर्टल की व्यवस्था की गई है, इस ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से अगर हम बुजुर्गों को नौकरी नहीं देंगे तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो बुजुर्ग हैं वो लगातार बढ़ते जाएंगे और वृद्धाश्रम नए नए खोले जाते रहेंगे। तो जो सरकार की पहल है, तो मेरा मानना यह है जो 2000 से ज़्यादा उद्योग जुड़े हुए हैं उन उद्योगों को भी अब और उद्योगों को आना आना चाहिए। हर तरह का उद्योग रहे, क्योंकि हर बुजुर्ग की अपनी एक जीवन शैली है, अलग अलग विषय में अलग अलग काम में उन्होंने काम किया होता है और वो काम करना चाहते हैं तो अन्य उद्योगों को भी आना चाहिए। 2000 से ज़्यादा उद्योग हालांकि जुड़ चुके हैं, पर और उद्योगों से मेरी एक निवेदन है, विनती है कि आप भी पहल करें और साथ ही साथ अपने बुजुर्गों से भी मेरा कहना है कि आप जल्द से जल्द इस पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन कराएं, अपनी मान्यता डालें, अपनी अर्हता डालें, उसके बाद जो आपके हिसाब से, आपकी क्षमता के हिसाब से आपको काम मिलता है वो काम करें। क्योंकि अगर आप काम करेंगे तो आपका यश होगा, आपका यश होगा तो आप किसी के लिए बोझ नहीं रहेंगे और ज़िंदगी में आप अब तक स्वाभिमान से जीते आए हैं। और मेरा मानना यह है इस माध्यम से, योजना के माध्यम से आगे वाली ज़िंदगी भी आपकी स्वाभिमान पूर्वक ही बीतेगी, यानी आप फिर वही आधार बन के लोगों से खड़े हो सकेंगे। और जो वृद्धाश्रम है उनमें मैं चाहता हूँ लगातार कमी होती जाए। अगर अगले कार्यक्रम में, भविष्य में होने वाले कार्यक्रम में अगर ये योजना सफल होती है और बुजुर्ग से जुड़ते तो मैं मानता हूँ तो 1150 वृद्धाश्रम है, इनमें गिनती बढ़नी नहीं चाहिए। इनमें अगर गिनती कम होगी निश्चित रूप से माना जाएगा कि ये योजना है सरकार की, ये बहुत काम कर रही है और बुजुर्ग इससे जुड़ चुके हैं और अब बुजुर्ग फिर उसी रूप में एक स्वयं पूरक जीवन जी रहे हैं। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक कि मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दीजिए अनुमति। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।